हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कमांड प्रॉम्प्ट का यूज करते हुए फोल्डर को कैसे हाइड करते हैं, अनहाइड करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, आप जिस भी फोल्डर को हाइड करना चाहते हैं उस फोल्डर का पाथ आपको ओपन कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने केस में दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद मैं डी ड्राइव में जाता हूँ। डी ड्राइव में जाने के बाद मैं आपको इस फोल्डर को हाइड करके दिखाऊंगा। आप भी क्या कीजिएगा, अपने केस में जिस भी फोल्डर को आप हाइड करना चाहते हो वो पाथ ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे cmd टाइप कर देना है। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से cmd कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है A double T R I B space दीजिएगा, प्लस कीजिएगा, एच टाइप कीजिएगा, इसके बाद फिर से प्लस एस प्लस आर इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद ये टाइप कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फोल्डर का नाम टाइप करना है। जैसे स्पेलिंग लिखा हुआ है एज ए टी आपको यहाँ पे टाइप करना है। मैं अपने केस में जैसे है वैसा मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। यहाँ देख रहे हैं मैंने टाइप कर दिया। इसके बाद आपको फिर से इसको ऐसे कर देना है। इस तरह से सेम टाइप कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर प्रेस कर देना है। इंटर प्रेस करते ही आप देख रहे हैं वो फोल्डर हाइड हो चुका है। अब यदि आपको अनहाइड करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से फिर से आपको टाइप कर देना है A double T R I B इस तरह से टाइप कीजिएगा, स्पेस दीजिएगा, minus H space minus S space minus R space, फिर से इस तरह से जो भी फोल्डर का नाम है वो फोल्डर का नाम यहाँ पे आप टाइप कर दीजिएगा। इसके बाद ये डाल देना है। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपको कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे ये फोल्डर अनहाइड हो चुका है। इस तरह से आप किसी भी फोल्डर को हाइड या अनहाइड कर सकते हैं। यही आज का हमारा टॉपिक था। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.